Hello friends, I am Anil Aitan. आपके अपने यूट्यूब चैनल Anil Aitan में आपका स्वागत है। इस वीडियो में आप समझेंगे क्वेश्चन नंबर थ्री के फर्स्ट और सेकंड पार्ट को। तो पहले हम फर्स्ट पार्ट को सॉल्व करते हैं। तो देखते हैं कि क्वेश्चन नंबर थ्री में पूछा क्या है। निम्न समस्याओं में जो हमारे पास वर्ड प्रॉब्लम दी गई है उनको रैखिक रैखिक समीकरण युग्म बनाइए। हमने इनके रैखिक समीकरण युग्म बनाने हैं और उनके हल प्रतिस्थापन विधि द्वारा हल ज्ञात कीजिए। हमने प्रतिस्थापन विधि से इनके हल ज्ञात करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर थर्ड के फर्स्ट पार्ट में जो समस्या दी गई है उसको पढ़ते हैं। दो संख्याओं का अंतर क्या है? 26 है। दो संख्याओं का अंतर क्या है? 26 है। एक संख्या दूसरी संख्या की तीन गुनी है। एक संख्या दूसरी संख्या की तीन गुनी है, उन्हें ज्ञात कीजिए। तो हम मान लेते हैं कि माना पहली संख्या x है और दूसरी संख्या y है। तो आइए हम इसको हल करते हैं। माना माना पहली संख्या, हमारे पास दो संख्याएं दी गई है, तो पहली संख्या हम मान लेते हैं x है। क्या है? X। और, और दूसरी संख्या, दूसरी संख्या, दूसरी संख्या को हम क्या मान लेते हैं? Y मान लेते हैं। तो according to condition first, first condition में क्या दिया गया है? तो हमारे पास फर्स्ट कंडीशन में दिया गया है दो संख्याओं का अंतर 26 है, यानी इन संख्याओं का अंतर क्या है? 26 है। तो x minus y is equal to twenty six, ये हमारे पास पहला समीकरण आ गया। अब हम दूसरी कंडीशन लेते हैं, अकॉर्डिंग टू कंडीशन सेकंड। तो दूसरी स्थिति के अनुसार एक संख्या जो है दूसरी संख्या की तीन गुनी है। एक संख्या का मतलब पहली संख्या जो है वो दूसरी संख्या यानी y के तीन गुनी है। ये हमारे पास क्या आ गया? सेकंड आ गया। तो जो x का मान तीन वाई आया है ये हम समीकरण नंबर एक में रख देते हैं। यही प्रतिस्थापन विधि है, तो हम प्रतिस्थापन विधि से हल कर रहे हैं। प्रतिस्थापन, प्रतिस्थापन विधि, विधि। तो हम क्या करते हैं, समीकरण एक में x का मान निकला ही हुआ है, सॉरी समीकरण दो में x का मान निकला ही हुआ है, ये हम समीकरण नंबर एक में रख देते हैं। तो x बराबर तीन वाई समीकरण, समीकरण एक में रखने पर, एक में रखने पर, तो हमारे पास समीकरण एक क्या दिया गया है, x माइनस वाई बराबर ट्वेंटी सिक्स। तो x की जगह हमने क्या रखना है, तीन वाई रखना है। तो तीन वाई माइनस वाई बराबर ट्वेंटी सिक्स। तो हमारे पास क्या आ जाएगा, तीन वाई माइनस वाई क्या हो जाएगा, दो वाई। तीन वाई में से एक वाई हमने माइनस कर दिया तो हमारे पास क्या आ गया, दो वाई इक्वल टू कितना है हमारे पास, ट्वेंटी सिक्स।
ट्वेंटी सिक्स। तो y का मान हमारे पास क्या आ गया? ट्वेंटी सिक्स बाई टू। इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो y का मान हमें मिल गया थर्टीन। तो अब ये जो y का मान थर्टीन मिला है ये हम समीकरण नंबर दो में रख देते हैं। तो y का मान का मान समीकरण दो में रखने पर, समीकरण दो में रखने पर रखने पर तो हमारे पास समीकरण दो क्या दिया गया है? X बराबर तीन वाई दिया गया है, x बराबर तीन वाई। तो x बराबर तीन वाई, y की जगह हमने क्या रखना है? थर्टीन रखना है। तो थ्री इंटू थर्टीन, तो हमारे पास x का मान क्या आ जाएगा? थर्टी नाइन आ गया। तो ये देखिए, ये पहली संख्या आ गई और ये दूसरी संख्या है। थर्टी नाइन में से अगर हम थ्री माइनस करेंगे, थर्टीन माइनस करेंगे तो हमें क्या मिल जाएगा? ट्वेंटी सिक्स। इस प्रकार हमारी ये संख्याएं बिल्कुल सही है। तो लिखेंगे अतः अतः पहली संख्या, पहली संख्या हमें क्या मिली है? पहली संख्या हमें जो x है वो हमें मिली है थर्टी नाइन, थर्टी नाइन और, और दूसरी संख्या, दूसरी संख्या हमने क्या मानी थी? दूसरी संख्या हमने मानी थी y, और y हमारे पास कितनी है? तेरह है। तो इस प्रकार हमने ये हल ज्ञात कर दिया। जो हमारे पास वर्ड प्रॉब्लम दी गई थी उसके हमने रैखिक समीकरण बना करके हल ज्ञात किया। आइए अब हम इसका दूसरा भाग देखते हैं। क्वेश्चन के तीसरे क्वेश्चन के दूसरे भाग में हमारे से पूछा है, दो संपूरक कोणों में बड़ा कोण छोटे कोण से अठारह अधिक है, उन्हें ज्ञात कीजिए। तो हमारे पास क्या दिए गए? दो कोण दिए गए हैं, एक बड़ा कोण है और एक छोटा कोण है, और दोनों कोण क्या हैं? संपूरक हैं। तो माना, माना दो संपूरक कोणों में, दो संपूरक कोणों में, संपूरक कोणों में बड़ा कोण में बड़ा कोण, बड़ा कोण हम क्या मान लेते हैं? हम मान लेते हैं x है, ठीक है। और, और छोटा कोण, जो छोटा कोण है उसको हम क्या मान लेते हैं? Y मान लेते हैं। तो इस प्रकार हमने जो दोनों कोण हैं उनको मान लिया। तो अकॉर्डिंग टू कंडीशन फर्स्ट, तो फर्स्ट कंडीशन में हमारे पास क्या दिया गया है? दो संपूरक कोण हैं। कोण क्या है? दोनों संपूरक हैं। तो संपूरक कोण का क्या मतलब है हमारे पास? संपूरक कोण वो होते हैं जिन दो कोणों का योग 180 डिग्री होता है। कितना होता है? 180 डिग्री होता है। तो इस प्रकार हमारे पास x प्लस वाई बराबर कितना हो गया? 180। ये हमारे पास समीकरण एक है। आप लिख सकते हैं क्योंकि दो संपूरक कोण, दो संपूरक कोण जो हैं हमारे पास, संपूरक कोण, कोणों का योग, कोणों का योग कितना होता है? 180 डिग्री होता है होता है। ठीक है, तो इस प्रकार हमने 180 लिखा। दूसरी कंडीशन क्या है? बड़ा कोण जो है छोटे कोण से 18 अधिक है, तो अकॉर्डिंग टू कंडीशन सेकंड, तो बड़ा कोण क्या है? X है। ये छोटे कोण से क्या है? 18 अधिक है, यानी छोटे कोण में हम 18 जोड़ दें तो जो छोटे वाला कोण है वो बड़े कोण के बराबर होगा। तो हमारे पास ये मान दूसरा समीकरण आ गया। हम इसको प्रतिस्थापन विधि से हल कर रहे हैं, तो प्रतिस्थापन विधि में x और y का एक का मान निकालना होता है। तो समीकरण दो में हमारे को x का मान आ गया, तो ये हम समीकरण नंबर एक में रख देते हैं। तो प्रतिस्थापन विधि, प्रतिस्थापन विधि से हम इसको हल कर रहे हैं, तो ऐसा आप लिख सकते हैं यहाँ पे विधि। तो क्या करेंगे, x का मान जो है समीकरण दो का जो है वो हम एक में रखेंगे, तो x बराबर y प्लस अठारह जो है समीकरण दो में रखने पर, समीकरण, समीकरण सॉरी एक में रखने पर, समीकरण एक में रखने पर, तो हम समीकरण एक में रखते हैं। तो समीकरण एक हमारे पास क्या दिया गया है, x plus y, x plus y बराबर कितना दिया गया है, 180 दिया गया है। तो इसमें x का मान हम क्या लिख दें, y प्लस अठारह रख देते हैं। तो हमारे पास y प्लस अठारह plus y is equal to कितना आ गया, 180। तो y प्लस वाई कितना हो गया हमारे पास, दो वाई, और 18 को हम राइट हैंड साइड में ले जाएंगे तो किसका हो जाएगा, माइनस का। दो वाई बराबर 180 में से जब हम 18 को माइनस करेंगे तो हमें कितना मिलेगा, 162 मिल जाएगा। तो हमारे पास y का मान कितना आ जाएगा, 162 डिवाइड बाई 2, तो ये 81 से कैंसिल हो गया, तो हमारे पास y का मान कितना आ गया, 81 आ गया। तो इस प्रकार हमने y का मान निकाल दिया। अब ये जो y का मान है ये हम समीकरण नंबर दो में रख देते हैं। तो y का मान, y का मान समीकरण दो में रखने पर, समीकरण दो में रखेंगे तो हमारे पास x का मान आ जाएगा रखने पर। तो हमारे पास क्या है समीकरण दो, x बराबर y प्लस एटीन, तो x is equal to y, y का मान कितना है, 81 है, प्लस एटीन, तो x is equal to हमारे पास क्या आ गया, नाइन और नाइन। तो यानी हमारे पास हम लिख सकते हैं अंत में आता है अतः बड़ा कोण, बड़ा कोण हमें किसे माना था? एक्स को। अतः बड़ा कोण, बड़ा कोण कितने डिग्री हमें मिला है? बड़ा कोण मिला है हमें 99 डिग्री मिला है, 99 डिग्री। और, और छोटा कोण, छोटा कोण हमारे पास कितना आया है? छोटा कोण आया है हमारे पास 81 डिग्री, तो 81 डिग्री है। तो इस प्रकार हमने क्वेश्चन नंबर थर्ड के सेकंड पार्ट को सॉल्व किया। उम्मीद है ये क्वेश्चन आपको समझ में आया है। यदि ये क्वेश्चन आपको समझ में आया है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और नए वीडियो के नोटिफिकेशन प्राप्त करने के लिए आपके अपने यूट्यूब चैनल Anil Aitan को सब्सक्राइब कीजिए।